पुद्रखन में केहर वर्पा रहा कोरुणा 689 केस के साथ 77,000 के पार संक्रमित 8 कोरुणा संक्रमितु ने दम तोड़ा रुड़की में सेना और ग्रामिरों के बीच विवाद आखोशित ग्रामिरों ने तोड़ा सेना का गेच रास्ता रोखे जवाने को लेकर हुआ विवाद काशीपुर में आगनबाडी से मिने पोशाहार में निकले केड़े महिलाओं ने किया हंगामा सीडीपीओं ने दिया कारेवाई का अश्वास हरिद्वाल में माया देवी मंदर का होगा जेनो धार मिला दिकाली ने जुना खाड़े को सवापा शाषना देश दीपक रावत ने मंदर में की पूजाच और देरादूम को स्माज सिटी बनाने का काम देश शेहर में 30 स्माज बसों को चलाए जाने का फ्लैन अगले सब्ता से होगा बसों का त्राइब नमस्काश स्वागत है आपका आप देख रहे हैं उत्राखंड लाइज नहूं आपके साथ चरते मिश्टा उत्राखंड में कुरोना संक्रमित मामले एतीजी से बढ़ रहे हैं और दो दिनों से संक्रमित मरीजों के संक्याथ 600 से अधिक पहुँच चुकी है 24 घंट के भीतर 689 संक्रमित और 8 मरीजों की मौत हुई है वहीं कुल संक्रमितों की संक्याथ 77,573 हो गई है सक्री मरीजों का आकड़ा 5,176 पहुँच चुका है स्वासे विभात के आकड़ों के मताबिक शनिवार को 12,045 सेंपल्स की ज्वांच रिकोर्ट नेगेटिव देरादुम में सबसे अधिक 307 पॉजिटिव केस आए वहीं नैनिताल में 87, अलमोडा में 25, खालीद्वार 38, पित्वरागर में 36, पौडी में 33, उदम सिंग्नगर में 31, चमोली में 27, टीरी में 15, चमपावत में 14, रुद्र प्र्याग में 9, उतरकाशी में 8 संक्रमित तो उतरकाशन में गोरुना संक्रमितों को आकड़ा अतीजे से बढ़ता जा रहा है, आपको बता दें कि बीटे 24 घंटे में 689 केस मिलने से इस पास्ते विबाग में हर्थम पंचा है और इसी के साथ संक्रमितों का अकड़ा 77,000 के पार पहुँच गया है, वहीं प्रदेश में प्रभेश करने वाले हर व्यक्ती की अब स्क्रीनिंग अनेवारे होगी राजसरकार ने प्रदेश में बढ़ते मामलों को चमूली में नंद प्रयाग घाट मोटर मार्ग के च्वाडी करन और डामरी करन की मांग को लेकर वेपार मंडल और टेक्सी यूनियन ने क्रमे कंशन शुरू किया है उनका कहना है कि जब तक मांग पूरी नहीं होती उनका आंदोलन यूहीं जारी रहेगा वहीं जुरान प्रदेशन कारियों को मनाने पहुंचे लोनिवी के अदिशाशी अभियंता को भी बैरंग वापस भीश दिया क्या बताते चलें कि घात नंद प्रियाग मोटर मार्ग कई गावों को मुख्याले से जोडता है लेकिन अब ये मार्ग काफी संकरा हो चुका है इससे कभी भी बड़ा हासा हो सकता है मुख्यमंत्री त्रिविन सिंग रावत ने दो साल पहले इस मार्ग को देड़ लेन बनाने और डामरी करन करने की घोशना की थी लेकिन अभी तक सड़प का काम पूरा नहीं हो पाया है जिससे इस्थानी लोगों के साथ-साथ वेपारियों में भी खासा आक्रोश है पूली में मारवाडी चौक से अपर बाजार तक कहीं पर भी जलसनस्थान के द्वारा स्टैंड पोस्ट नहीं लगाए गए हैं और इससे दूर दराज से आने वाले ग्रामेडों को अपनी प्यास बुझाने के लिए होटलों का सहारा लेना पड़ता है बताते चलें के चारदाम यात्रा के मुख्य पड़ाव जोशी मट में कहीं भी स्टैंड पोस्ट नहीं है हालांकि चारदाम यात्रा को देखते हुए जलसनसान नहीं चार स्टैंड पोस्ट लगाए हैं जोके बद्रिनात बाइपास के समीब हैं वहीं तीन स्टैंड पोस्ट शोफीश बने हुए हैं, कई सालों से बन पड़े हुए हैं और इस्थानी लोगों की मानिक तो जोशी मच मोख्य बाजार में स्टैंड पोस्ट लगने चाहिए, जिसे दूर दराश्च के आने वाले लोगों को पीने का पानी मिल सके। ये निर्डेश दे दूँगी, कि जो स्टैंड पोस्ट अभी नहीं चल रहे हैं, उन पे पानी सुचार भूप से आ जाएगा। तो चने और उसे अब इनके साथ सूजी के पैकेट्स में कीडे लगे हुए थे और इसके साथ ही गुड़ भी खराब था, जो इसे देख महिलाएं भड़ा, गई और आवगनबाडी सुपर्वाइजर से जाकर मुलाकार की। वैंसी डिप्यो ने लोगों को मामल पर कारवाई करने का अश्वाशन दिया है। हमारा नाम वीरवाला चोधरी है सर। हमारे स्योगी काशिपूर से फोन लाइन पर मौजूद है तमाम जानकारी के साथ। बड़ी लापर वही आपर सामने आ रही है आगन बड़ी पोशाहार में किस तरीके से कीरे पाए गए हैं। इस साथ तोर पर स्क्रिन पर बया हो रहा है क्या कुछ कारवाई पूरे मामले पर हुई आरिफ। तमाम जानकारी के लिए बड़ी शुक्रिया आपका आरिफ। वही मंगलौर में गंग नहर पर कुछ साल पहले बना पुल च्वाति ग्रस्त हो गया है और इसके कारण यहां कोई बड़ा हाथ्सा हो सकता है। पुल का एक हिस्सा पूरी तरीके से तूट चुका है लेकिन विभागी अधिकारी इस और कोई ध्यान नहीं दे रहे है। जिबके इस पूल पर रोजाना हजारों की संख्या में भारी और हलके वाहन भी गुजरते हैं और इससे कभी भी यहां कोई बड़ा हाथ्सा हो सकता है। भागी अधिकारियूं किला परवाही के कारण नहीं गंद नहीं पर बना पूल कभी भी किसी बड़ी उद्रभटना को दावत दी सकता है। जिम्मेदार विभाग को चाहिए कि इसको संग्यान में लेते हुए इसे सही करा है। आगे आने वाला कुम का मेला जो परव है यहां पर यहां सराद्धलव आएंगे किसी को जान का जो घिमना उठाना पड़े। इसलिए मैं यह अपील करना चाहता हूँ जो इसके जिम्मेदार विभाग है वो इसकी संग्यान में लेते हैं। रुड़की में सेना और ग्रामिडों के बीच रास्ते को लेकर चल रहे विबाद में इस्ति तनावपोन हो गई है। बातचीत भी हुई थी जिसमें जोईंट मजिस्ट्रेट नमामी बंसल ने ग्रामिडों को आंदोलन इस्तिकित करने के लिए कहा लेकिन ग्रामिड नहीं माने और उनका आंदोलन शुरू हो गया। शाम के समय धर्ना इस्ति पर ग्रामिडों का जमावडा हो गया और इसके बाद ग्रामिडों और सिना के बीच तनाव भी बन गया। फिलाल तनावपूर इस्ति को देखते हुए आसपास के ठानों की पुलिस फोर्स मौके पर बुलाई गए। से संबंदेत शाष्णा देश भी सौब दिया है। गरतलब है कि उत्रकंड कैमिरेट ने माया देवी मंदर की उचाई 270 मीटर और जुना अखाडे में ही इस से तर्फ हैरव मंदर की उचाई 157 मीटर तक उचा उठाने की मनजूरी दे दी है। अब बहुत जल्दी नक्षा बनने के बाद मंदर के जिर्नोधार का काम पूरा हो जाएगा। बताते चलें कि शाषना देश स्वापने पहुँचे मिरादिकारी देपक रावत ने माया देवी मंदर में पूजो आर्चना की और साधु संतों का अशिर्वार दिया। इस दुरान जुना अखाडे के संरक्षक हरीगिरी महराज ने कहा कि मंदर में माता माया देवी आज भी साक्षात विराजमान है और माभक्तों का कल्यान करती है। विक्रित की गई है उसका काम भी वड़े युद्सतर पे चल रहा है और समय रहते अभी महराज जी से हमारी बात भी भ्रह्मन भी किया बहुत अच्छा काम चल रहा है तो मेरा यह हुआ कि माया देवी को लोग कहीं चौराह से देख लें गुष्पार पेट फारम पर घूम यहां वक्ते चुड़ से ब्रेक का है जल लौटे है सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कठिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान वा कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नम्बर वन उशधी एवं टॉनिक अगर नौकरी में तरक्की न मिलने आप उसी संबंदों में हटास होने धरवालों से सम्मान न मिलने या घर के निरंतर कलेश से हैं परशाद तो कॉल करिए 9-7, 9-5, 7-7, 7-7, 7-5 पर जहां आचार धनंजय जी आपको देंगे धर समस्या का समधान देखिए नक्षत्र चक्र हर रोज सुभा साड़े साथ बचे सेफ लाइफ टुडे पर बुलच की रफ्तार से पताएंगे देश के हाला जानेंगे फिश्टे 24 घंटे की सभी खबरे खास देखिए तीन की बाद हमारे साथ एक नए अंदास है प्रेके बाद स्वागत है आपका टीरी में भगवान सेम नागराजा की डोली चुद्रवाला से भक्तों के साथ अपने पांचवे धाव सेम मुखेम पहुची जहां लोगों ने भगवान सेम नागराजा की डोली का स्वागत कर आशिरवाद प्राप्ति किया और इसके साथ ही लोगों ने दुनिया से कोरुणा के खात्मे के लिए प्रात्मा की इस दुरान आचारे ठीका राम जोशी, अनुप रतूरी, भज राम जोशी समेट कई लोग मौजूद रहे पहाडों की रानी मसूरी के लंड़ोर बाजार में एक वेपारी के गुदाम में आग लग गई जिसकी सूशना पर पुलिस और फायर ब्रिगेड मौके पर पहुँचे बमुश्किल आग पर काबू पाया गया, वहीं आग लगने से सारा समान जोलकर राख हो गया वनिमत ये रही कि कोई जनहानी नहीं हुई है, आग लगने के कारणों का फिलाल पता नहीं चल पाया है पत्रकार ने उनसे इस बारे में पूछना चाहा, तो उन्होंने पत्रकारों के साथ अभधर रता थी देखे, ये लंडॉर के एक व्यापारी है, जिनका गोदाम है सनातन धरम मंदिर के बेसमेंट पे इनका कुकिंग ओईल और बिस्किट वेगरा का गोदाम था, जिस पर की बताया जा रहा है सौर्ट सर्कृट होने के कारण सुबह आग लग गई, जिसकी सूजना इनके द्वारा सोनमबर के माध्यम से पुलिस और फायर बिगेड को दी गई, जिस पर तुरंद मौके पे फायर बिगेड और पुलिस पहुची है और बड़ी मसकत से आग पे काबू पाया गया है आग लगने का कारण पर्थम देश्टत्या सौर्स रिखिड बताया जा रहा है अभी नुक्सान की आँकलन किया जा रहा है मुकदमा दर्श किया था लेकिन अभी तक कुले सार्फो यू गिरफतारी नहीं कर पाई है जगडे में घाल युवक्य हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है फिलाल पीडित पक्ष ने पुलिस में तहरीर देकर जल से जल गिरफतारी की मांग की है जानिम पिसन के लोग उनकार इतना खतरनाग है कि मालिया वो फूरी बस्ती के लोगों अपने कापू में रखता है को चस्तों मेरे बच्चे को और वह ऐसा खतरे मुझे कि दूण करता थाऽ हुआать क्यों ए परिटकों के लिए रोमान्सकारी यात्रा पर निकलने का अिसास भी कम रोमान्सकारी नहीं होता है खासकर तब जब परिटक इस सल्म ओली की बात हो लेकिन अब यहाँ इस्वारी ₦ लोगों के साथ परिटकों को भी काफी परिशानी हो रहे हैं क्योंकि यहाँ अधिकारी अपनी मनमानी से काम कर रहे हैं और रोफवे का दोगुना किराया वसूल रहे हैं। इसके साथी कोविड नेमों की भी जम कर धज्या उड़ाई जा रहे हैं इस रिपोर्ट में देखिए। एक तरफ तो प्रदेश की त्रिवेंद्र रावत सरकार के नुमाइंध्य मंत्री विश्व प्रसिद्ध परिटन स्थल आौली को विंटर डिस्टिनेशन की तर्ज पर विक्सित करने के दावे कर रहे हैं। सरकार का कहना है कि विश्व प्रसिद परिटन स्थल आौली को विंटर डिस्टिनेशन बनाया जाएगा। परन तो हाला दो कुछ और ही वया कर रहे हैं। जिन स्थानी लोगों ने विश्व प्रसित परेचंसल औली की शोभा बढ़ाने वाले रोवे के निर्माण में अपनी जमीन खुर्बान की उनकी माने तो उनके लिए अभी रोवे किसी अभिशाप से कम सिद्ध नहीं हो रहा करमचारी अपने को अलगी याने की उत्राखंट से भी सुपर समझ करके ब्योहर करते हैं यहां से जो शिमर से आली जाने के लिए रोपे का टिकट एक हजार प्या हो गया इस करोना काल में जब हम कई किसंद से हुटल वाले अपना डिसकाउंट दे रहे हैं लेकिन गड़वा अपनी जमीने तो कुर्बान कर दी पर आज उन्हें ही अपनी धरोहर ओली का दीदार करने के लिए तरसना पड़ रहा है ट्रोफे का टिकट इतना कि उसकी भरपाई करपाना मुश्किल है साथ ही बाहर से भी आने वाले परचकों से ट्रोफे द्वारा हजार का टिकट परचकों को मास्क लगाने का सुझाव दे रहे हैं गड़वाल मंडल विकास निगम की अधिकारियों की मनमानी से हर कोई परिशान है इसको लेकर लाइफ टोड़े की टीम ग्राउंड जीरो पर पहुची तो वहां सरकार की अधिकारियों की पोल्ट पट्टी खोलने वाली तस्वीरे सामने आई या गड़वाल मंडल विकास निगम की अधिकारी बिना मास की घूमते दिखाई दिये इसके साथ ही सामाजिक दूरी का भी पालन नहीं किया जा रहा है और बड़ी बात तो यह है कि अधिकारी स्थानिये लोगों संग परिटकों से रोवे का हजार रुपए टिकेट वसूल रहे हैं इसे लोगों में भारी आक्रोश है उत्रांचल का ओली परिटन संग खासकर अलपाइन स्काई देश नहीं नहीं बिदेश परिटकों के लिए भी खासा लोग रहे है अलपस की पहाडियों की ओर रुक करने वाले परिटक भी एक बार ओली आकर इसके मोपाश से मुक्त नहीं हो पाते और बार बार यहां आते रहते हैं लेकिन अब यहां अधिकारियों की मनमारी के चलते कई लोगों को ओली का दीदार करने के लिए तरसना पड़ रहा है क्योंकि यहां रोप पे कज़िकर अधिकारियों ने महंगा कर दिया है यमोली से पुष्करनेगी की रिपोर्ट लाइट टोड़ अपरादों पर अंकुष लगाने के लिए देहरादून पुलिस नए नए तरीकी अपना कर बदमाशों परश्रिकंजा खसने में लगी है और इसी कड़ी में अबदून पुलिस ऑपरेशन थर्ड आई के नाम से विशेश अभियान की शुरुआत करने जा रही है इस ऑपरेशन का ओदेश समीदन शिरे स्थानों को चुनहित कर वहां हाई टेक नाइट विजन CCTV क्यामरे लगाना है इतना ही नहीं जनपत के उन सभी थाना चौकी चेतरों में उने स्थानों को भी चुनहित किया जा रहा है जहां दूर दूर तक CCTV नहीं लगे है अब सभी थाना प्रभारियों को टास्क दिया जाएगा कि वो चेतरी जनप्रतिनिगियों और जनता के सहयोग से ज्यादा से ज्यादा CCTV कैमरे लगाने का काम करे वहीं देरादून डियाजी अरुन मोहन जोशी ने ऑपरेशन थर्ड आई अभियान के लिए जनपत के सभी पुलिस प्रभारियों को 15 दिनों का समय दिया है और इस दुरान इस बात की कोशिश की जाएगी कि जुले का कोई ऐसा समेधन शील इलाका ना छूटे जोहां CCTV कैमरे लगने रह जाए जो क्राइम हो रहा है उसमें तर्वाम टूल से इस्तेमाल करते हैं उसमें एक इंपर्टन टूल जो है CCTV के माध्यम से हमको टेस्ट करने का भी है मैंनमली भी कोशिश करते हैं फॉलो करने का इलेक्टरिन सिर्वलांस को इस्तमाल करते हैं लेकिन सबसे इंपर्टन जो आज की रिटमे टूल हो गया है वो कैमरे से जो भी हमको लिब में पाती है उससे काफी पुलिस को सहुलित रहती है तो एक हमें दो हफ्ते का ड्राइड स्टार्ट किया है फोकस यह है कि जो इस तरह के पॉइंट से जहां पर हमारे केमरे नहीं लगे गए हैं और जहां से करी बार हमको दिक्कते आती हैं जो हमको अमरे फ़लो कर रहे होते हैं वो एरियास हमारे कवर हो जाएं तो जो भी हमारे थाना प्रवारी हैं सरकार सरसेंट को बताया गया है कि दो हफ्ते का विशेश अभ्यान चलाएंगा जस्पुर छेत्र की नादेही में सरकारी शुगर मिले जबार तकनीकी खराबी के कारण अपने नरधारत समय से कई दिन लेट हो गई जिसकी वज़े से गन्ना किसानों को काफी परिशानियों का सामना करना बढ़ा है बताते चलें कि 25 नमबर को शुगर मिल का पेराई सत्र शुरू कर दिया गया था और किसान अपना अपना गन्ना भी मिल में लेकर पहुँच रहे थे लेकिन तकनीकी खराबी होने के वज़े से किसानों को मिल प्रशाशन से ने वापस भेश दिया और कई दिन बीट जाने के बाद भी मिल सुचारू रूप से शुरू नहीं हो पाई इसके शिकायत लेकर किसान विदायक के पास गए वहीं विदायक के कहने के बाद मिल को शुरू किया गया लेकिन अभी भी मिल पूर्ण रूप से सुचारू नहीं हो पाई है जिससे किसानों को काफी दिक्कते हो रहे है लेकिन अचाना की टेक्निकल फॉल्ट आने से हमारा टर्वाइन के में अल्टरनेटर जल गया रहे है इसकारण में काफी दिक्कते हो आई प्रसानी इसके वज़ें से इसमें मिल चलाने में कुछ देरी हो इससे किसानों को भी थोड़ी दिक्कत है मसूस मसूरी में सिक्षकों और करमचारियों नहीं काली पट्टी बांद कर प्रदशन किया और प्रदेश सरकार के खिलाफ जम कर नारिवाजी इसके साथ ही अम्रेला आक्ट के कुछ प्रावधानों में के गए संशोधन को वापस लिये जाने की मांग की MPG कॉलेज के सिक्षक विपी जोशी ने कहा कि फ्रदेश के सभी 18 अर्शाश की विद्याले अम्रेला आक्ट के प्रावधानों का विरोध कर रहे हैं और उसमें संशोधन कराने की मांग कर रहे हैं अब बाजित उत्तर प्रदेश में उत्तर उत्तर प्रदेश विष्व त्याले धीनियम 1973 में तो हमारे अनुदान इत्व महावध त्याले जोते उनका अनुदान रोपने की बात की गई है हम चाहते हैं कि व्यवस्ता बनीवी थी अनुदान की वह अम्रेला एक्ट में एज तरकार हमें किसी भी विष्व जाले से संबत कर सकती है इसमें विष्चिकों का कोई विरूद नहीं है और इनी खबरों के साथ बोल्चिन में बस इतना ही दीजे जाज़त नमस्कार सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची सहेली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कथिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, ठकान वा कमजोरी जैसी सभी प्रॉब्लम्स के लिए नंबर वन और शधी एवम टॉनिक बुलच की रफ्राद से बताएंगे देश के हाला जानेंगे फिछले 24 घंटे की सभी खबरे खास देखिए तीन की बात हमारे साथ एक नए अंदास है वार्दात की तह तक होगी पड़ता है जुर्म के हर दास्ता होगी बेनकाब हर अपना अधी का होगा पर्दाफार देखिए क्राइम फाइस सो बार से शेनिवार राद साथे तस बजे सिर्फ डाइप टुडे पर बॉलोट की हर खबर फिल्मी फिल्मी फिल्मी